हे मोजिंगो, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है? चालू करें? चलिए चालू करते हैं। मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे, उसमें क्वेश्चन नंबर वन हमने कर लिया था, क्वेश्चन नंबर अल्टरनेट किया था, वन थ्री फाइव सेवन हमने इस तरीके से किया था, और इवन नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमने नहीं किए थे, तो हम उसी को करेंगे। आइए लेट्स स्टार्ट इट। होमवर्क है जो पिछली क्लास में मैंने दिया था आपको। क्वेश्चन नंबर टू से चालू करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में सी एच थ्री था और एन ओ टू था। मैं क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, मैं सीधा आंसर करूंगा इस पर। ई टी ओ के बेस है, आपको पता है, और सिस्टम में इस एच का, कार्बन का एच एसिडिक है एन ओ टू के माइनस आर की वजह से, तो आपको मिलेगा C H two minus K plus और ये एन ओ टू, और आपकी फेवरेट चीज यहां से निकल जाएगी, इथेनॉल। ओके, और इसके लिए आपको एक रिएक्टेंट दिया गया था, diester, double bond O, O E T and O E T. Again ये एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन है, ये एडिशन एलिमिनेशन है, आपको पता है, आपने ऐसे ही क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री किया था पिछली क्लास में। मैं थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ इस चीज को। तो सी एच टू जो है वो एडिशन करेगा, ऊपर माइनस आएगा और ओ ई टी एलिमिनेट हो जाएगा। तो दोस्त आपको ये मिलेगा, ठीक है। तो आपका जो पहला अननोन है पी, ये मिल गया आपको पी, ठीक है। और बहुत आसान है, इसमें S N S C L दिया गया है, ये ध्यान से देखेंगे, S N S C L जब दिया गया है तो हमें पता है S N S C L हमने पढ़ा है, S N S C L हमने पढ़ा है आ, वो कि एन ओ टू को एन एच टू में रिड्यूस करता है। तो अगर मैं उसी सेंस में आगे बढ़ूं कि एन ओ टू को एन एच टू में रिड्यूस करता है, तो आप जरा ध्यान से देखें, यहां पर मैं इस चीज को लिख रहा हूं, ये एन ओ टू आपका एन एच टू हो गया, ये डबल बॉन्ड ओ है और ये डबल बॉन्ड ओ, ये ओ ई टी है। अब एक सिस्टम में एन एच टू एक अच्छी न्यूक्लियोफिलिक साइट है, क्लियर। और देखें अगर सिस्टम में ही देखा जाए तो यहां पर एक एडिशन एलिमिनेशन के लिए एक साइट उपलब्ध है, तो ये इस पे एडिशन एलिमिनेशन कर देगा, आपको पता है। और यहां से फिर आपका फेवरेट मॉलिक्यूल देखिए निकल रहा है, ठीक है। सो जो आंसर होगा आपका वो होगा एन एच, क्लियर। और इधर आ जाएं, ये डबल बॉन्ड हो, ये डबल बॉन्ड हो। तो थोड़ा सा अगर आप इसे और ध्यान से देखें तो we can have its tautomeric form like this, और अगर मैं इसे यहीं बनाऊं एन, तो किस तरीके से होगा, यहां होगा O H and O H. So ये आपका आंसर होना चाहिए, ये आपका आंसर होना चाहिए। देख लें सारे लोग, कितने लोगों का आंसर ये था, बोले। थर्ड हमने कर लिया था, अब हम फोर्थ क्वेश्चन करेंगे, फोर्थ, क्लियर। तो फोर्थ क्वेश्चन ले लेता हूं मैं।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ के लिए आ जाओ। याद है आपको हमने इसका फिफ्थ पार्ट कर लिया था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर बता दो, चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर बता दो। ये देखिए, ये आपका नेप्थलीन, और आप सबको पता है नेप्थलीन में ये पोजीशंस क्या होती हैं, अल्फा, और ये पोजीशंस क्या होती हैं दोस्त, बीटा। और हम सबको पता है कि alpha is more reactive, alpha is more reactive than beta, ये हमने थ्योरी में पढ़ा हुआ है। और हमने एक और बहुत काम की चीज पढ़ी थी, अगर आपको याद हो, वो पढ़ा था हमने कि beta substituted, beta substituted naphthalene, अगर बीटा पर आप कुछ लगा दें इज मोस्ट स्टेबल, वो ज्यादा होता है, स्टेबिलिटी में आगे होता है then alpha substituted naphthalene, alpha substituted naphthalene, ये हमने एरोमेटिक में पढ़ा हुआ है। तो सारे लोग आंसर करें, जितने भाई बंधु हैं इस समय, जितने अच्छे बच्चे हैं जो पढ़ाई करना चाह रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए मैंने 40 डिग्री सेंटीग्रेड और 160 डिग्री सेंटीग्रेड रखा था। तो देखें जरा, अल्फा बीटा दोनों जगह आएगा, हमें ये पकड़ना है कि कौन सा मेजर है, कौन सा मेजर है, मेजर। क्लियर? सेम आंसर यहां होगा। Clear? Combination of product same होगा, बट उनका परसेंटेज यील्ड डेफिनेटली चेंज होगा। और आप बताएं कौन सा मेजर होगा, कौन सा माइनर। कई लोगों ने बोला है दोनों अल्फा है, और आपको मैं बता दूं ये अल्फा है, देखिए अल्फा पोजीशन पर लगा है, और ये बीटा है, बीटा पोजीशन पर लगा है, और ये मेजर है हमने ले लिए, और ये मी माइनर, ये मा और ये मी, और यहां पर बिल्कुल सही जवाब है। सल्फोनेशन के तरीके नहीं होगा, सल्फोनेशन वाज रिवर्सिबल प्रोसेस, जिसकी वजह से हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन रिवर्सिबल हो जाती थी और वहां पर ये वाला मेजर आता था। लेकिन इस समय हम नाइट्रेशन करा रहे हैं and nitration is not reversible, that's why. बिल्कुल सही है राघव मोदानी जी, आप बोल रहे हैं इरिवर्सिबल है, इसलिए मेजर प्रोडक्ट देखिए परसेंटेज यील्ड जरूर कम ज्यादा हुई होगी, लेकिन वो इससे हमेशा ज्यादा रहेगा अल्फा वाला, इसलिए इसे हमने मेजर बोला है। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ये जो पॉइंट हैं ये आप एकदम दिमाग में रखें, ये काम के पॉइंट्स हैं। फिफ्थ क्वेश्चन हमने कर लिया था, so now moving for question number 6। ये वाला पार्ट है, आपको बताना है सबसे रिएक्टिव साइट कौन सी है। ए में बता दीजिए, बी में बता दीजिए, सी में बता दीजिए, और डी में भी बता दो।
आप कहोगे ये सब सेम है, अरे भाई अभी इसमें चेंज भी कुछ लगाएँगे, ग्रुप लगाएँगे, पर ये मिथॉक्सी ग्रुप लगा है OCS3, ठीक है, इधर NO2 group लगा है जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, और इधर ग्रुप लगा है CH3। चलिए एक आंसर, एक आंसर ए सिक्स के ए में इलेक्ट्रोफाइल कहाँ अटैक करेगा? इलेक्ट्रोफिलिक अटैक पूछा था मैंने, जल्दी से आंसर करें आपके आंसर के इंतजार में। सिक्स के ए में पे लगाओ अल्फा पे, ये देखिए मैं एक ऐसा निशान बना दे रहा हूँ, ये अल्फा है और आउट ऑफ फोर अल्फा आप कहीं भी लगाओ, इधर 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 इधर, अभी कहीं भी लगाओ, कंपाउंड सिमेट्रिकल है, किसी भी अल्फा पर आप इलेक्ट्रोफाइल लगाओगे आपको कोई गलत नहीं बोलेगा, आप बिल्कुल सही होंगे। बी का आंसर, बी का आंसर जिसमें OCSC लगा है, OCS3 में अब देखिए यहाँ दो रिंग हैं, दोनों अलग अलग हैं, यहाँ दोनों रिंग एक जैसी हैं, तो बी वाले में पहले बताओ कौन सी रिंग में लगाओगे, आजू वाली या बाजू वाली? हाँ रिंग सिलेक्शन हो गया, पीछे वाले बड़ा काम कर लिया आपने, आज आपने रिंग सेलेक्ट कर ली है। अब रिंग सेलेक्ट हो गई है तो हम क्या रिंग सेरेमनी करें? आइए बताइए ये बाजू वाली रिंग में पोजीशन कौन सी है इसका, आर्थो मेटा या पैरा? आर्थो मेटा या para? Para is right answer, very good, well done, जबरदस्त शुरुआत की है आपने। आपको मैं बता दूँ पैरा लेने के पीछे लॉजिक ये भी था कि ये अल्फा पोजीशन है। क्या लॉजिक था कि ये अल्फा पोजीशन सही है, और आर्थो वाला बीटा था तो इसलिए वो कम बनेगा। ऑर्थो वाला बीटा है, आपको याद हो अगर ये सारे बीटा होते थे तो ऑर्थो वाला कम होगा क्योंकि वो बीटा पोजीशन है, और पैरा वाला इसलिए क्योंकि वो अल्फा पोजीशन है। जबरदस्त काम किया आपने। जल्दी से सी का आंसर, सी का आंसर जी आजू, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के हिसाब से सेलेक्ट करना है। इलेक्ट्रोफाइल जो बाहर से आएगा वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखेगा किधर ज्यादा है, और आपको पता है इस रिंग में ये NO2 लगा हुआ है जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को विड्रॉ कर रहा है, इसलिए इलेक्ट्रोफाइल की पसंद ये रिंग नहीं होगी, इलेक्ट्रोफाइल की पसंद ये रिंग होगी। सही बात है, सही है। अब आप पोजीशन बता दो, आजू वाली रिंग में पोजीशन। अब आजू वाली रिंग में मैं आपकी थोड़ी हेल्प कर देता हूँ, दो अल्फा हैं, दो अल्फा हैं, ऊपर वाला अल्फा या नीचे वाला अल्फा, आप ये पोजीशन बिल्कुल परफेक्ट ले रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला लास्ट बचा है, डी का आंसर कर दो, डी का आंसर, आंसर फॉर डी, आजू वाली या बाजू वाली, जल्दी आंसर करो, लेफ्ट वाली रिंग या राइट वाली रिंग, लेफ्ट वाली रिंग या राइट वाली रिंग, आजू या बाजू वाली रिंग में मिथाइल का अर्थ हो, बाजू वाली रिंग, बाजू वाली रिंग, मिथाइल का आर्थो बोलेंगे तो फंसेंगे। मिथाइल के दो आर्थो हैं, ये भी आर्थो है, ये भी आर्थो है। कौन सा आर्थो, ऊपर वाला आर्थो या नीचे वाला आर्थो? ध्यान से देखने वाली बात यह है कि ऊपर वाला अल्फा है, नीचे वाला बीटा है, और हमें पता है alpha is more reactive than beta, तो हम मोर रिएक्टिव को नहीं छोड़ सकते। और ये मिला आपको जवाब, ये आई पोजीशन जहाँ इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा for major product formation. Clear? So ये क्वेश्चन देख लें। हम्म, क्वेश्चन नंबर एट आ गया, और एट्थ क्वेश्चन में कई पार्ट थे, तो मुझे लगता है ए पार्ट हमने कर लिया था, ए पार्ट हो गया था, बी पार्ट हम करेंगे। ए पार्ट हम कर चुके थे, बी पार्ट करेंगे। बी में हमारे पास था E T O O C C H two E T O O C, और हमें इससे क्या बनाना था जनाब? हमें बनाना था C H three C H two C double O H. हाँ तो बता दीजिए जरा मुझे, सीक्वेंस बता दीजिए, सीक्वेंस बताइए कैसे बनाएँगे इसे, सारे लोग बोलो। देखो भैया, एक कार्बन और ये एसिड, ये सेगमेंट तो हमारे पास है, ये वाला मान लीजिए। अब हमें इस पर एक मिथाइल लगाना है, एक मिथाइल हम लगाना चाहते हैं, तो इस H की एसिडिक स्ट्रेंथ का हम फायदा उठा लेते हैं। NaOET, NaOET से यहां माइनस आया होगा, और सेकंड हमने यहां डाल दिया CH3I, तो भाई साहब SN2 हो गया होगा। तो आपके आँखों के सामने आपको जो चीज मिलेगी वो ये मिल जाएगी जनाब, ठीक है। Substitution NaOET CH3Cl, hydrolysis gentle heat, बहुत सुंदर। अब हमने कर दिया H3O plus. जब हम H3O plus करेंगे दोनों एसिड हो जाएँगे, और जनाब जेंटल हीट या हीट कुछ भी कर दीजिए, GH मतलब जेंटल हीट होता है, क्लियर। आप यहाँ पर GH gentle heat कर सकते हैं, तो दो acid, geminal dicarboxylic acid, geminal dicarboxylic acid decarboxylate हो जाता था और ये आंसर आ जाता, ठीक है। ओके, एट्थ के डी पार्ट का आंसर चाहिए मुझे। सी है, हो गया है। डी पार्ट था E T O O C, C H two E T O O C, और मुझे जो बनाना है वो मैं आंसर बता देता हूं। C H two C H two C double O H and C double O H. बताएँ जरा मुझे कि डी में हम कैसे आगे बढ़ें। यस बता रहे हैं, एन ओ ई टी ले लूँ, अच्छा एन ओ ई टी ले लेते हैं भाई। ये है एन ए ओ ई टी। अगर आप थोड़ा सा कनेक्शन बिठाएँ तो इस टाइप का सेगमेंट तो आपको ये दिख रहा है, इस टाइप का ये सेगमेंट दिख रहा है। तो अगर मैं, मैंने फिर यहाँ क्या किया था, यहाँ एक लीविंग ग्रुप लेकर SN2 कराया था, तो ऐसे ही कुछ मैं यहाँ गेस कर रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही गेस कर रहा हूँ। जैसे देखिए ये सेगमेंट तो मैंने डाइथाइल मेलोनेट से क्रिएट किया था, ये वाला जो एडिशनल एक्स्ट्रा सेगमेंट था उसका मैं एक लीविंग ग्रुप के साथ लाकर मैंने SN2 कराया। अगर मैं सेम तरीके से सोचता हूँ तो ये वाला तो मैं डाइथाइल मेलोनेट से बना लूँगा, और ये वाला सेगमेंट मैं अगर मैं एक लीविंग ग्रुप लगा के किसी तरीके से ले आऊँ तो काम हो जाएगा। सारे लोग देखिएगा, अच्छा लगेगा। तो मैंने क्या किया, NaOET, NaOET यहाँ क्या करेगा बताइए जल्दी से, NaOET क्या करेगा, यहाँ माइनस क्रिएट करेगा। अब जनाब मुझे बताओ, अगर मैं जो माइनस बना है ऐसा बना होगा E T O O C, E T O O C और ये है सी एच माइनस, अगर मैं इसके सामने आई टू डाल दूँ, आई टू, आई टू, तो मेरे भाई ये एस एन टू हो जाएगा, ये एस एन टू हो जाएगा और बन गया E T O O C, E T O O C और यहाँ एक आई आ जाएगा। दे हम वही बनाने के जुगाड़ में है जो अपने को चाहिए। तो चलिए मैं इसे स्टेप वाइज कर देता हूँ कि सबसे पहले मैंने इसमें NaOET डाल दिया, NaOET, और NaOET डालते आपको मिलेगा E T O O C, C H minus E T O O C, और आपने यहाँ आप डाल दिया आई टू, ठीक है जनाब, और आई टू डालते आपको क्या मिल जाएगा, आई टू डालते आपको मिल जाएगा E T O O C, E T O O C और यहाँ आई, ठीक है, ये आयोडीन यहाँ पर है। अब सोचिए जरा, ये वाला जो आपका एनायन है इसे मैं बोल देता हूँ ये पी है, फॉर ए सेकंड ऐसे ही पी बोल दिया मैंने, क्या है ये पी। अब अगर मैं इस चीज पर, अगर मैं इस चीज पर पी डाल दूँ तो पी क्या है, एक एनायन सी माइनस, वो सी माइनस इस आई पर क्या करेगा, एस एन टू, ये पी इस पर क्या करेगा, ये यही तो है पी आपका, देखिए ये यहाँ पर है, उस आई को सब्स्टिट्यूट कर देगा और एस एन टू कर देगा। और मेरे भाई ये जो एस एन टू होगा, इस एस एन टू से मिलेगा क्या, E T O O C, E T O O C, ध्यान से देखें, C O O E T, C O O E T. अब आप बताइए क्या इससे आप ये बना लेंगे? सारे लोग बताओ क्या इससे ये बना लोगे? इसमें कुछ करना ही नहीं है, कुछ ना करो, बहुत आसान है। हाइड्रोलिसिस और जेंटल हीट, बस इतना सा काम है और आपको आंसर मिल जाएगा। देख लें, एक बेहतरीन तरीका है। आपने क्या किया, एसिडिक एच हटा, ये आइडिया हमें कहाँ से मिला था? ये आइडिया हमें ये फाइनल कंपाउंड देखकर मिला था कि एक डेम से ले आए और दूसरा वाला जो है उसमें अगर मैं एक लिविंग ग्रुप ले आऊँ तो उसके लिए हमने यहाँ पर NaOET से ये कर लिया है।
और है तो ई पार्ट मैं कर दूँगा, मेरे ख्याल से ई मैं कर देता हूँ, एफ आप कर लेंगे, बिल्कुल वैसा ही है। ई पार्ट मैं देता हूँ आपको, ये है E T O O C C H two E T O O C, और आपको बनाना है जनाब पाँच की रिंग, पाँच की रिंग बनानी। चलिए ये बड़ा इजी है, इसे देख लेते हैं जल्दी से। मैंने आपको बोला कि आप पहले इस पर NaOET डाल दें, NaOET। अब NaOET डालेंगे तो आपको क्या मिलेगा, सच बताइए, यहाँ माइनस मिलेगा। अब देखिए इस कार्बन का तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ये कार्बन इस रिंग में कहीं ना कहीं होगा, तो पाँच में एक कार्बन तो डैम का है, तो चार कार्बन का सेगमेंट ध्यान से देखेंगे। आ, ये आपके सामने मैं लिख रहा हूँ C H two, C H two, C H two, C H two, चार कार्बन का सेगमेंट मैं लेकर आ रहा हूँ, जिसमें मैंने टर्मिनल पर लीविंग ग्रुप लगाए हुए हैं, जिसमें टर्मिनल पर लीविंग ग्रुप लगाए हैं, तो जैसे यहाँ माइनस बनेगा ये आई को सब्स्टिट्यूट कर देगा, और जैसे ही आई को सब्स्टिट्यूट करेगा आपको मिलेगा E T O O C, यहां मिलेगा E T O O C, और क्या मिलेगा ये देखो, समझदार के लिए काफी इशारा, और आप बोलेंगे तो बताऊँगा दोबारा। ये देख लीजिए ये बन गया है, और आपकी नजर होगी इस एसिडिक हाइड्रोजन पर, और हम क्यों ना उस एच को फिर से निकाल लें, यहाँ माइनस आएगा, इंटरनली मामला सेटल हो जाएगा, ये इसे लात मार देगा, बन गई पाँच की रिंग, बन गई भाई साहब, पाँच की रिंग बन गई। थोड़ा सा रास्ता ऐसा, यहाँ पर थोड़ा सा एक टर्न ले लेते हैं, बस NaOET, NaOET दिखा दीजिए, ये माइनस बनेगा और इसे आई को हटा देगा, और बनने वाली चीज है ETOOC, और इधर क्या आएगा जनाब, ETOOC। Clear? अब बताइए इससे बना लेंगे या नहीं बना पाएँगे? इससे बना लेंगे, वेरी गुड। पार्थ सेठिया ने बोला है आखिरी में कि भैया देखो पहले तो करो हाइड्रोलिसिस, बहुत अच्छे, फिर इन्होंने कहा दोबारा करो हीट, अरे एग्री। आगे इन्होंने एक नाम लिया है soda lime, soda lime, soda lime acid को हटा देता है, एसिड को हटा देता है भाई साहब। पहले तो आपने हाइड्रोलिसिस की, हाइड्रोलिसिस करते दोनों एसिड हो जाएँगे, फिर जेंटल हीट से एक CO2 निकल जाएगा, और एक CO2 निकलने के बाद क्या होगा, सोडा लाइम कर दो, सोडा लाइम करते वो गायब, एकदम साफ क्लियर रिंग मिलेगी आपको पाँच की। अब आप मुझे बताइए कि अगला वाला आप कर लेंगे या नहीं, नेक्स्ट वाला आप कर लेंगे या नहीं, नेक्स्ट वाला कर लेंगे या नहीं, यस और नो बताइए, चेक कर लें। ओके गुड, हो जाएगा सबसे, बहुत अच्छे। आपको दोस्त यहाँ एक कार्बन बढ़ाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन आप सबके लिए, चलिए पहला प्रश्न ये है, ये आपका फेवरेट कंपाउंड एसिटाइल एसीटोन, नाम तो सुना ही होगा। आप बस मुझे इतना बता दें कि अगर एक तो मैंने ये कर दिया इस पे NaOH I2, clear, तो यहां पर मिला है आपका P plus Q, यहां मिला है P plus Q, और यहां मैंने कर दिया है पहले NaOH first, फिर मैंने कर दिया CH3I। सारे लोग ध्यान से देखें, पहले मैंने NaOH कर दिया, फिर कर दिया CH3I, फिर मैंने NaOH कर दिया, फिर मैंने कर दिया CH3I, और आखिरी में मैंने कर दिया NaOHI2। तो फिर हमें मिलता है P plus R। क्या मिलता है? P plus R। आ जाइए, तो आपको देखें ऊपर मिला है P plus Q और नीचे मिला है P plus R, ठीक है। तो आप मुझे ये, ये एक स्कीम वन है और ये स्कीम टू है, तो आप मुझे number of mole of P in scheme one and number of mole of P in scheme two, इसका रेशियो बताएं कितना है। क्या हम ये प्रश्न कर रहे हैं यहां पर, सबको करना है फर्स्ट, सब आंसर दे दो जल्दी से। और उसके बाद कन्वर्जन है एज यूजुअल, और हम ऑड नंबर वाले करेंगे।
क्वेश्चन नंबर वन में एनपी फ़र्स्ट प्रोसेस से जो बना है और सेकंड प्रोसेस से जो बना है, बिल्कुल सही है। इसका आंसर जो है वो आप में से बहुत सारे लोगों ने दिया और ये है हाफ़। आप पॉइंट फाइव भी बोल सकते हैं, बिल्कुल सही है। देखिए जरा पहले वाले प्रोसेस में बीच के दो एच एसिडिक है तो आपका NaOH इन्हें आई से सब्स्टिट्यूट करेगा और फाइनली आपको जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको यहाँ पर C H I three plus two mole C H three C double O N A sodium acetate clear और जबकि सेकेंड वाले प्रोसेस में ये बीच वाले एसिडिक एच को लेके वहाँ सी एस थ्री सब्स्टिट्यूट कर देगा। दो बार ऐसा करेगा तो दोनों एच में दो सी एस थ्री आ जाएँगे। और अब आपका आयोडोफॉर्म टर्मिनल से होगा, जिससे कि आपको जनाब दो मोल आयोडोफॉर्म मिलेंगे C H I three plus और अब एक डाई कार्बोक्सिलिक एसिड सॉल्ट मिलेगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, वो आर है actually N A O O C ये होगा आपका, और होगा C double O N A और यहाँ होंगे दो मिथाइल। तो यहाँ पर जनाब एक मोल है, आप देख सकते हैं, ये वन और ये टू, तो हमें इसी का रेशियो चाहिए था, वन एंड टू, बिल्कुल सही है। थर्ड क्वेश्चन में कैसे करेंगे? थर्ड क्वेश्चन को ध्यान से देखें, एथाइन है हमारे पास और एथाइन का ये ट्रिपल बॉन्ड है और it looks like कि एक तरफ अपने को मिथाइल लगाना है, एक तरफ अपने को टर्सरी ब्यूटाइल लगाना है। क्लियर? तो अब ये किस तरीके से लगाएँगे, क्या हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं, इस पर बात करनी पड़े। तो थर्ड का सोल्यूशन बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत मजेदार है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्लियर कि किस तरीके से हम इस कन्वर्जन को मंजिल तक पहुंचाएँगे। देखिए ये है आपका एल्काइन, बोले तो ethyne, the smallest alkyne ethyne, और हमने स्टार्ट किया सोडियम मेटल डाल के, या आप NaNH2 ले सकते हैं, ठीक है, आप सोडियम मेटल या NaNH2 कुछ भी ले सकते हैं। तो जब आप ये करेंगे जनाब तो अमोनिया बाहर और बनने वाली चीज होगी C minus N A plus. ध्यान से देखिएगा, C minus N A plus, ठीक है, अपनी दिमाग एकदम बिल्कुल है। यस सिन्हा, आप इसको, इससे आंसर नहीं मिलने वाला, आयोडो नियोपेंटेन से आंसर नहीं मिलेगा, इसमें गड़बड़ होगी, आप देखिएगा। आइए, तो अब मेरे भाई इसके बाद आप इसमें देखिए जरा मैं क्या बोल रहा हूं, आप डाल दीजिए C H three C H two I, ethyl के साथ लीविंग ग्रुप लाइए और ये कार्बन अटैक करेगा, आई को हटा देगा और आपको मिलेगा H C triple C C H two C H three. आपको मिल गया ब्यूट वन आइन, और आपकी मैं हेल्प करता हूं थोड़ा सा, ये पोर्शन आपको मिल गया, ठीक है। और अब हम इसमें क्या करेंगे वो देखते हैं। अब आप इसमें बेस डालिए। देखिए अगर अब, अब अगर हम बेस डालते हैं तो ये मोस्ट एसिडिक एच है, ठीक है, ये मोस्ट एसिडिक एच है, ये निकलेगा। अच्छा, अगर मैं इस मोस्ट एसिडिक एच के बाद बात करूं तो ये लेस एसिडिक एच है, लेस एसिडिक एच है। ये मैं बात कर रहा हूं एक तो इस एच की, और एक आप यहां पर देख पा रहे हैं ये जो दो एच हैं ये वाली, क्लियर। तो यहां पर अगर मैं कोई बेस डालता हूं लाइक NaNH2 तो ये एच हटेगा, लेकिन अपने को ध्यान से देखो किस कार्बन को निशाना बनाना है, इस कार्बन को, इसलिए हम यहां पर बहुत स्ट्रांग बेस लाते हैं और वो है BuLi, या फिर आप ले आए PHLI। BuLi में क्या होता है भाई साहब, कार्बन, कार्बन बेस है ये, कार्बन बेस, कार्बन पर माइनस, तो ये बहुत स्ट्रांग बेस की कैटेगरी में आता है। तो या तो आप BuLi लें या PHLI लें। जब आप ये लेते हैं तो मेरे भाई ये स्ट्रांग बेस होने की वजह से हम इसका एक्सेस लेंगे। तो देखिए ध्यान से देखिए, एक तो ये सी माइनस बनेगा, ये एल एच ये तो निकलना ही है क्योंकि ये बहुत ज्यादा एसिडिक था। और जनाब जबरदस्त काम देखिए, एक डाई एनायन बनेगा, ये वाला एच भी निकलेगा, ये डाई एनायन है। और अब आपको ये सीखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि अगर ये साइट मोस्ट एसिडिक थी तो ये वाला, आ, रिलेटिवली क्या होगा, वीकर बेस साइट होगा, वीकर बेस या बोला जाए वीक न्यूक्लियोफिलिक साइट होगा। और अगर ये लेस एसिडिक साइट था तो ये उसका कंजुगेट है, ये स्ट्रॉन्ग बेस या रिलेटिवली स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफिलिक साइट होगा। समझे इस चीज को, मजेदार है ये। ये वीकर बेस साइट होगा और ये स्ट्रॉन्ग रिलेटिवली। अब हम इस पर क्या करेंगे जनाब, हाँ बताइए जरा, एक मिथाइल लगा दो, एक मिथाइल डाल दो, हमने यहां पर डाल दिया आई सी एच थ्री। तो बताइए अगर मैं वन इक्विवेलेंट ये यहां पर रखता हूं तो ये ज्यादा रिएक्टिव है, तो ये अटैक करके आई को हटाएगा, और ये अटैक करके आई को हटाएगा तो आपके पास आएगा देखिए क्या, सी, ये सी एच थ्री आ गया, ये सी एच थ्री आ गया, ये एच आ गया। एक एक करके लगाना है, एक एक करके, ठीक है। तो हमने एक मिथाइल लगा लिया। अब भाई साहब ये मिथाइल बाकी, ये मिथाइल बाकी, ये मिथाइल बाकी, नहीं ये वाला मिथाइल भी आ चुका है, ये आ चुका है, अब ये मिथाइल बाकी, ये मिथाइल बाकी। कुछ ना करो, इस एच को फिर से निशाना बनाओ, यूज करो B U L I, B U L I इस एच को हटाएगा, L I plus C minus C, C S three, C S three, C minus L I plus. और अब, अब संकोच मत करो, सी एच थ्री आई दो इक्विवेलेंट या खूब सारे डाल दो, एक ये अटैक करेगा और एक ये अटैक करेगा, और आपको मिल जाएगा वो जिसकी खोज में आप इतनी देर से थे। देखिए अब आप एक और चीज अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको मजा आएगा कि इस कन्वर्जन के दौरान मैंने केवल वन डिग्री मिथाइल या इथाइल सब, जो सबस्ट्रेट लिया है ताकि आपके एलिमिनेशन के चांस को हम एकदम नेग्लेक्ट, नेग्लिजिबल रख सकें। केवल हम आ, ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जहाँ आप वन डिग्री से ऊपर जाएँगे, टू डिग्री या थ्री डिग्री पर जाएँगे, मेजर प्रोडक्ट एल्कीन आने लगेगा और ये आपको आज आंसर नहीं मिलेगा। समझ में आया? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से सुने। आप जैसे टू डिग्री या थ्री डिग्री लोगे तो तुरंत एलिमिनेशन हो जाएगा। अच्छा, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। और एलिमिनेशन को अवॉइड करने के लिए हमने ये तरीका किया है और ये काफी इंपॉर्टेंट तरीका है, ये आपको जरूर सीखना चाहिए। ठीक, फिफ्थ क्वेश्चन, ये अल्कोहल है भाई, ये अल्कोहल, और मैंने ये कर दिया एच प्लस डेल्टा। क्लियर? आप मुझे बता दें एल्कीन जो होगा, मेजर प्रोडक्ट एल्कीन में अल्फा हाइड्रोजन कितने होंगे? सॉल्व it. ये आज का अंतिम प्रश्न, फिफ्थ क्वेश्चन करना है। जो मेजर एल्कीन आएगी इस रिएक्शन में, उसमें अल्फा एच कितने होंगे? जो मेजर एल्कीन होगी उसके अल्फा एच बताने। सिक्स्थ होमवर्क है, फिफ्थ अभी करना है। ओके, मैं एक काम करता हूं, मैं इसका प्रोडक्ट दे देता हूं, ठीक है, और आप उस प्रोडक्ट को बनाने का प्रयास करिएगा, ये सही रहेगा। मैं इसका प्रोडक्ट देता हूं आपको और आप वो प्रोडक्ट बनाने का प्रयास करिएगा। मेजर एल्कीन जो है दोस्तों, वो इस केस में ये आएगी। क्लियर? ठीक है, तो आ, इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन हम अगली क्लास में करेंगे और साथ में जो क्वेश्चन अल्टरनेट हैं वो भी आप कर लें, करके लाएँ, ठीक है।